नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यूपी टेट और CTET 2019 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट लेकर आए हैं। 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्न हैं इसमें जो कि पर्यावरण अध्ययन से रिलेटेड हैं, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। ये आपके यूपी टेट और CTET और शिक्षक भर्ती तीनों में समान रूप से बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें ताकि एक एक प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ जाए और इससे रिलेटेड जो जो फैक्ट्स हैं वो भी मैं आपको साथ साथ बताता चलूँगा। वीडियो को ध्यान से देखें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दूं, जो लोग चैनल पर नए हैं उन लोगों से निवेदन है चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबा लें ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, आईयूसीएन का पूर्ण रूप क्या है? आईयूसीएन का फुल फॉर्म आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, Indian Union for Conservation of Nature, International Union for Conservation of Nature, Indian Ultimate Compressed Natural Gas या इनमें से कोई नहीं। तो आईयूसीएन का फुल फॉर्म जो है वो है International Union for Conservation of Nature. अगला प्रश्न है, पर्यावरण से संबंधित लाल सूची कौन प्रकाशित करता है? पर्यावरण से संबंधित लाल सूची वो होती है जिसमें समस्त जीवों की कैटेगरीज लिखी होती हैं कि कौन संकटग्रस्त है, कौन सुरक्षित है, कौन अति संकटग्रस्त है। इस तरह की नौ सूचियां जारी होती हैं जो लाल सूची के अंडर जारी होती हैं। और ये लाल सूची जारी कौन करता है, इसी को रेड लिस्ट भी कहते हैं, याद रखेगा। रेड लिस्ट आपको इंग्लिश मिल जाए या हिंदी मिल जाए, बात एक ही है। पर्यावरण संबंधित लाल सूची आईयूसीएन जारी करता है, जिसका अभी मैंने आपको फुल फॉर्म बताया। अगला प्रश्न है, नीलगिरी तहर किस राज्य का राजकीय पशु है? केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, मणिपुर। तो नीलगिरी तहर ये तमिलनाडु का राजकीय पशु है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है? मोर, गंगा डॉल्फिन, समुद्री कछुआ या इनमें से कोई नहीं। तो आपको मालूम होगा भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है। अगला प्रश्न है, पालतू जानवरों को दिया जाने वाला डाइक्लोफेनेक क्या है? दर्द निवारक दवा, विदेशी चारा, दूध को बढ़ाने की तकनीक या इनमें से कोई नहीं। जो पालतू जानवरों को डाइक्लोफेनेक दिया जाता है ये होता है एक दर्द निवारक दवा। ये जब जानवरों को शरीर के किसी अंग में या किसी जोड़ में दर्द होता है तो उनको दिया जाता था। अगला प्रश्न है, और इसके साथ ये भी बता दूं, इसको सरकार ने बैन भी कर दिया है। क्यों? क्योंकि इसको जब मरीज जो जानवर खाते थे, फिर उसके बाद अगर उनकी मृत्यु होती थी, फिर उनको गिद्ध खाते थे, तो उससे क्या होता था, गिद्धों को भी काफी नुकसान पहुंच रहा था, इसलिए इस दवा को सरकार ने बैन कर दिया है। अगला प्रश्न है, पर्यावरण का प्राकृतिक सफाई कर्मी किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है गिद्ध को। अगला प्रश्न है, जटायु संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, हरियाणा। तो इसका सही उत्तर है हरियाणा। ये हरियाणा के पंचकुला क्षेत्र में स्थित है जटायु संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की कौन सी परत प्रकाश की पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी की सतह पर आने से रोकती है? समताप मंडल, क्षोभ मंडल, आयन मंडल या मध्य मंडल? तो ये जो पराबैंगनी किरणें होती हैं इसको पृथ्वी की सतह पर आने से रोकती हैं, उसे कहते हैं ओजोन लेयर। अब ओजोन लेयर पर वायुमंडल की कौन सी परत में स्थित है? तो ओजोन लेयर वायुमंडल के समताप मंडल की लेयर में स्थित है। याद रखिएगा, ओजोन लेयर समताप मंडल में स्थित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाहनी ईंधनों में से किसको आजकल पर्यावरण स्नेही माना जाता है? तो ये आपको मालूम है, डीजल, पेट्रोल, एलपीजी या संपीड़ित प्राकृतिक गैस। तो इसका सही उत्तर है संपीड़ित प्राकृतिक गैस, जिसे इंग्लिश में कहते हैं कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, सीएनजी जिसे कहते हैं। ये वाहनों में आजकल खूब इस्तेमाल हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण उत्पन्न करता है? आपके पास ऑप्शन है डीजल, पेट्रोल, हाइड्रोजन या कोयला। तो जो न्यूनतम प्रदूषण उत्पन्न करता है वो है आपका हाइड्रोजन। अगला प्रश्न है, ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता की माप है पेट्रोल की, मिट्टी के तेल की, डीजल की, तारपीन की। तो इसका सही उत्तर है ऑक्टेन जो है वो गुणवत्ता की माप है, पेट्रोल की गुणवत्ता मापी जाती है ऑक्टेन संख्या में। अगला प्रश्न है, मैती आंदोलन के प्रणेता कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा, नंदकिशोर, कल्याण सिंह रावत, पांडुरंग। तो मैती आंदोलन में होता है क्या है, जब वहां पर शादी होती है तो जो कपल होते हैं, जो लड़का लड़की होते हैं, वो अपनी शादी के उपलक्ष्य में एक पेड़ लगाते हैं, उसे कहते हैं मैती आंदोलन। ठीक है, शादी में एक पेड़ लगाया जाता है, लड़की अपने मायके की याद में एक पेड़ लगाती है और उसकी जिंदगी भर सेवा करती है, उसे कहते हैं मैती आंदोलन। और इसको शुरू किसने किया? उत्तराखंड के जीव विज्ञान के एक प्रोफेसर थे कल्याण सिंह रावत, इन्होंने इसकी शुरुआत की थी। इसका सही उत्तर है कल्याण सिंह रावत। खेजड़ी आंदोलन के संस्थापक कौन है? विष्णु विश्नोई, अमृता देवी विश्नोई, महेश्वरी देवी, इनमें से कोई नहीं। तो खेजड़ी आंदोलन में क्या हुआ था? खेजड़ी के वृक्ष होते हैं, तो सरकारी कर्मचारी आए थे खेजड़ी के वृक्षों को काटने, तो उन्होंने निर्णय किया कि सबसे पहले अमृता देवी विश्नोई के पास का जो घर के पास जो वृक्ष लगा उसको काटा जाए। तो अमृता देवी विश्नोई ने इसका विरोध किया और वहीं से खेजड़ी आंदोलन की शुरुआत हुई। खेजड़ी आंदोलन में खेजड़ी के वृक्षों को बचाने का उसमें आंदोलन है। इसका सही उत्तर है अमृता देवी विश्नोई। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई? 1926, 1936, 1946 या 1950? तो इसका सही उत्तर है भारत के प्रथम राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1936 में हुई और पहला कौन सा प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था? वो था आपका जिम कार्बेट नेशनल पार्क। आपको याद होना चाहिए जिम कार्बेट नेशनल पार्क, इसी को पहले हैले राष्ट्रीय उद्यान भी कहते थे, याद रखिएगा। अगर आपको आ जाए हैले आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना, जिम कार्बेट का ही पुराना नाम है हैले राष्ट्रीय उद्यान। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून, 21 जून, 16 सितंबर या 14 नवंबर। तो जो विश्व पर्यावरण दिवस है वो मनाया जाता है आपका 5 जून को। अगला प्रश्न है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर, 22 अप्रैल, 25 दिसंबर या 30 जनवरी। विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है आपका 16 सितंबर को। अगला प्रश्न है, विश्व में एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मणिपुर, मिजोरम, मेघालय या त्रिपुरा? तो इसका सही उत्तर है मणिपुर। मणिपुर में एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान है और विश्व प्रसिद्ध लोकटक झील का ये एक हिस्सा है। इसका नाम है केईबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। याद रखिएगा, केईबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। किस राज्य में सर्वाधिक वन्य जीव अभ्यारण्य है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल। जब बात करेंगे टोटल नंबर्स की, टोटल नंबर्स की जब बात करेंगे तो इसका सही उत्तर है राजस्थान। राजस्थान में सर्वाधिक वन्य जीव अभ्यारण्य है। अगला प्रश्न है, संविधान की 12वीं अनुसूची में क्या सम्मिलित है? पंचायतें, नगरपालिकाएं, राज्य क्षेत्रों के नाम या वेतन या भत्ते। तो इसका क्या सही उत्तर है? संविधान की 12वीं अनुसूची में नगरपालिका का वर्णन किया गया है। तो इसमें क्या है, ये जो संविधान की 12वीं अनुसूची है इसमें अगर बात करें, प्रश्न आ जाए कि इसमें सब्जेक्ट कितने कितने विषय हैं, तो इसमें कुल 18 विषय हैं। और 12वीं अनुसूची को 74वें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में जोड़ा गया था। याद रखिएगा, जो 12वीं अनुसूची है वो 74वें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई। कब जोड़ी गई? उन्नीस सौ बानवे में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस में सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है? शीतोष्ण पर्णपाती वन, सवाना वन, उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन, शीतोष्ण घास विविधता। तो सर्वाधिक जैव विविधता का मतलब सबसे ज्यादा कहाँ पर जैव विविधता है, तो वो है आपके उष्ण कटिबंधीय सदाबहार वर्षा वन में। अगला प्रश्न है, सीएनजी ईंधन के रूप में इस्तेमाल होता है वाहनों में, उद्योगों में, खाना बनाने में, वाहन एवं उद्योगों में। तो सीएनजी आपने देखा होगा सर्वाधिक इस समय वाहनों में इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसका फुल फॉर्म है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, संपीड़ित प्राकृतिक गैस। अगला प्रश्न है, एलपीजी किसका संक्षिप्त रूप है? तो आपके पास सामने चार option, lower precious goods, low paid gas, liquid petrol gas या लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। तो एलपीजी का मुख्य जो फुल फॉर्म है वो है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। अगला प्रश्न है, एलपीजी के मुख्य घटक हैं methane, ethane, hexane, methane, propane और ब्यूटेन, एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन। तो इसका जो सही उत्तर है वो है एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। ये एलपीजी के मुख्य घटक हैं। और बोल दे कि जो एलपीजी का जो इनमें भी मुख्य घटक है, मान चलिए आपके पास ये सारे ऑप्शन ना होते, आपके पास केवल यही तीन ऑप्शन होते, एक ऑप्शन होता है, इनमें से कोई नहीं। अब इसमें से कौन सा मुख्य घटक है? तो इसका जो मुख्य घटक है वो है ब्यूटेन। अगर केवल अलग अलग दे रखे तो इसका सही उत्तर होगा ब्यूटेन। अगला प्रश्न है, निम्न में से प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है मीथेन, एथेन, प्रोपेन या बेंजीन। तो प्राकृतिक गैस की जब बात हो रही है तो इसका मुख्य घटक आपका है मीथेन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका ईंधन मान सर्वाधिक है? हाइड्रोजन, चारकोल, प्राकृतिक गैस या गैसोलीन। तो ईंधन मान सर्वाधिक आपका हाइड्रोजन का है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन है? अल्कोहल, वाटर गैस, ईथर, प्राकृतिक गैस। तो इसमें बताना है आपको जीवाश्म ईंधन कौन सा है, तो वो है प्राकृतिक गैस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जीवाश्म ईंधनों में से कौन सा स्वच्छतम ईंधन है? कोयला, पेट्रोल, प्राकृतिक गैस या डीजल। तो बात करेंगे स्वच्छतम, स्वच्छतम का मतलब है जो कम से कम प्रदूषण फैला है, तो वो आपका है प्राकृतिक गैस। अगला प्रश्न है, मूल संविधान में कितने भाग थे? 22, 8, तीन सौ पंचानवे, इनमें से कोई नहीं। देखिए ऐसा प्रश्न बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होता है क्योंकि ये सारे सही हैं, लेकिन इसमें कोई भाग है, कोई अनुसूची है, कोई अनुच्छेद है। तो अगर दिमाग में अच्छे से याद नहीं है तो ये आप नहीं कर पाएंगे। मूल संविधान में कितने भाग थे आपको मालूम होना चाहिए, 22 भाग थे। और बात करेंगे अनुसूची की मूल संविधान में, तो मूल सूची में, मूल संविधान में अनुसूची आपकी है 8 और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। याद रखिएगा, तीनों में कंफ्यूज मत होइएगा। 22 भाग थे, 8 अनुसूची थी, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। ठीक है, ये तो हो गए मूल संविधान जब संविधान बना था। लेकिन वर्तमान संविधान की बात करें तो यहां पर भाग हो चुके हैं 25, अनुसूची हो चुकी है 12 और आर्टिकल हो चुके हैं 465 से ज्यादा। संविधान संशोधन होते रहते हैं और अनुच्छेद बढ़ते रहते हैं। अगला प्रश्न है, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ छियानवे। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये आपका पारित हुआ उन्नीस सौ छियासी में। इसका सही उत्तर होगा उन्नीस सौ छियासी। अगला प्रश्न है, भारत में ब्रह्मपुत्र नाम से पुकारे जाने वाली नदी चीन में किस नाम से जानी जाती है? जो हमारे देश में नदी बहती है ब्रह्मपुत्र, उसको अलग-अलग देशों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे बांग्लादेश में जाना जाता है इसको जमुना के नाम से, चीन में किस नाम से जाना जाता है? चीन में जाया जाता है सांगपो के नाम से। सांगपो के नाम से चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को जाना जाता है। तो दोस्तों ये थे आज के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए जान लेते हैं पिछले वीडियो के विशेष प्रश्न का सही उत्तर क्या है। प्रश्न क्या था? एक बालक बात बात में अपने बड़ों से झगड़ा करने लगता है और हमेशा स्वयं को सही साबित करने की कोशिश करता है। वह विकास की कौन सी अवस्था है? तो वह विकास की किशोरावस्था, याद रखिएगा। आज का विशेष प्रश्न क्या है? भारत में शेषनाग झील किस राज्य में है? मणिपुर, जम्मू कश्मीर, नागालैंड या तमिलनाडु? भारत में शेषनाग झील किस राज्य में? मणिपुर, जम्मू कश्मीर, नागालैंड, तमिलनाडु। इसका सही उत्तर नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और नीचे इस प्रश्न का उत्तर कमेंट कर दें। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबा दें। और ज़्यादा स्टडी मटेरियल के लिए आप W W dot sarkari shikshak dot com पर visit कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।